हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है जी आपका? तो Stock Stories के नेक्स्ट एपिसोड में आपका स्वागत है। एक और कैंडलस्टिक पैटर्न आज हमने इसमें समझना। लो जी देखें आज हमारे लिए क्या है। आज है बेटा MORNING STAR. MORNING STAR interesting candlestick pattern है। जैसे पहले हमने सिंगल वाले समझे, कल एक डबल वाला देखा, ये तीन कैंडल से बनेगा, ठीक है। बाकी बच्चे कई बार पूछते हैं मैसेज करके, सर कैंडलस्टिक पैटर्न कितने और हैं, कितने हैं सर, ये तो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। तो मैं क्या करूँगा, कुछ और कवर करूँगा इसमें जो ज़्यादा चलते हैं। फिर आफ्टर that ना इंडिकेटर्स की भी बहुत डिमांड आ रही है कि आर एस आई, फिर हमें एम ए सी डी, बड़े अच्छे अच्छे इंडिकेटर्स बेटा जो आपका काम बड़ा आसान कर देते हैं ट्रेडिंग में, कि वो भी समझाए जाएँ। फिर हम उस पर शिफ्ट करेंगे। अभी के लिए MORNING STAR को सुनते हैं। MORNING STAR कहते हैं एक बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न है which evolves over three day period, मतलब ये तीन दिन में बनता है। हाँ, अब तीन दिन का मतलब तभी है अगर आप बात कर रहे हैं टाइम फ्रेम डेज में। हाँ, अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हैं तो नेचुरल है फिर आपका मिनट्स के अकॉर्डिंग तीन टाइम फ्रेम, मतलब कि अगर फाइव मिनट्स का है तो एक फाइव मिनट की कैंडल, अगली फाइव मिनट की कैंडल, फिर तीसरी फाइव मिनट की कैंडल। फिफ्टीन मिनट वाले ने फिफ्टीन मिनट की तीन कैंडल से बनाना है इसे, डे वाले ने तीन दिन के हिसाब से। It is a down trend reversal pattern, मतलब डाउन ट्रेंड के रिवर्सल के संकेत देगा आपको कि अब डाउन ट्रेंड खत्म होने वाला। बुलिश है तो मंदी की तो बात करनी नहीं। The pattern is formed by combining three consecutive candlesticks. ये देखिए जी, MORNING STAR थोड़ा ऐसा दिखाई देगा कि पहले मार्केट आपकी होगी डाउन ट्रेंड में, ये उसका पैटर्न का डे वन होगा, ये पहला दिन है, ये डे टू है, ये डे थ्री है। तो अगर आप ध्यान से देखें कि डे वन तो मंदी वाला दिन है, डे टू जो है ना, मैं डे टू के बारे में पहले बता दूं, वहाँ ग्रीन रेड कुछ भी हो जाए चल जाएगा, कलर ज़्यादा मैटर नहीं करता, पर यहाँ हमने ग्रीन रखा है। अब डे टू के हुआ क्या है पहले वो आप थोड़ा सा देख लेते। ओपन हुआ है, क्लोज यहाँ हुआ है, ज़्यादा चेंज नहीं है, ज़्यादा चेंज नहीं है। और हाई जाने की कोशिश की, रह नहीं पाए, लो जाने की कोशिश की, वहाँ भी रह नहीं पाए, मतलब छोटी कैंडल है। अब डे थ्री ने क्या किया, डे थ्री में एक तो आपको यहाँ क्लोजिंग से दिख रहा है काफ़ी गैप अप ओपनिंग मिली है आपको, तो एक मोमेंटम वापस आता है, मोमेंटम आपके पास वापस आ रहा है। और इसमें वॉल्यूम की भी बड़ी इंपॉर्टेंस है, मैं बता दूं, मतलब जितने शेयर इस दिन ट्रेड हुए हैं, डे वन पे जितने शेयर ट्रेड हुए मान लो इतने, तो डे टू पे उससे ज़्यादा होने चाहिए, डे थ्री पे उससे भी ज़्यादा होने चाहिए। मतलब पहले गिरावट चल रही थी, फिर थोड़ा संभले, डे टू थोड़ा हम संभले बड़े वॉल्यूम के साथ। मतलब कि अगर पहले दिन दस लाख शेयर की ट्रेडिंग हुई तो अगले सा-, अगले दिन पंद्रह लाख शेयर की होगी।
और डे थ्री मान लो अट्ठारह लाख की होगी, तो इसका मतलब ये होता है कि अब मार्केट में जान आ रही है, लोग मंदी में नहीं जा रहे, अब वो खरीदना चाहते हैं स्टॉक को। तो यहाँ वॉल्यूम का भी इंपॉर्टेंस है, तो जब भी कभी चार्ट्स में आप इसे देखें तो नीचे वॉल्यूम भी लगा लेना, ठीक है, तो इसे माना जाएगा, बिना वॉल्यूम के थोड़ा खतरा ही रहेगा। अब डे थ्री हुआ क्या कि गैप अप ओपनिंग हुई है जी ज़बरदस्त, क्योंकि पिछले दिन का क्लोज तो यहाँ काफ़ी ऊपर खुला और काफ़ी ऊपर बंद हुआ। वैसे तो मारूबोजू टाइप ही बनी हुई है यहाँ पे, ये आपको याद हो। एक ज़रूरी बात बता दूं डे थ्री के बारे में भी, जो डे वन का हाई है ना, डे वन का जो हाई है उससे ऊपर क्लोज होना जरूरी है, तो MORNING STAR कहेंगे इसे, अदरवाइज नहीं। तो एक बार दोबारा देखें MORNING STAR कैसे है। पहले आपका डाउन ट्रेंड चल रहा है, फिर उसके बाद एक छोटी कैंडल बनेगी जिसमें ओपन और क्लोज में ज़्यादा अंतर नहीं होगा। फिर जो तीसरा दिन होगा, कोई तीन दिन का पैटर्न है तो मुझे तीन दिन की बात करनी है, तीसरे दिन गैप अप ओपनिंग होएगी और जो पहले दिन का हाई है उससे ऊपर तीसरा दिन बंद होना चाहिए। फिर हम मान लेते हैं कि हाँ जी हमें MORNING STAR pattern बन गया। फोर्थ डे या थर्ड डे के एंड पे, जो आठ आखिरी के दस पंद्रह मिनट होते हैं वहां पे, या फोर्थ डे आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। समझ रहे हैं कि नहीं? तो इस तरीके से MORNING STAR बनता है। अब इसके बारे थोड़ी इंग्लिश भी सुन लें। Thought process behind the MORNING STAR is as under. Market is in a down trend, the bears in absolute control, मतलब मंदी चल रही थी पूरी। Market make successive new lows during this period. Day one of the pattern, day one आपको पता है कि रेड कैंडल वाला ही दिन है। As expected market makes a new low और forms a long red candle. Red candle shows the selling acceleration, कि बिकवाली और तेजी से हो रही है। Day two bear shows some dominance. Day two भी ऊपर देखें तो पहले नीचे ही खुल रहा वो, ये देख रहे हैं ना, ये नीचे ही खुला है। ओपनिंग देखो कितनी नीचे है। कहते तो ओपनिंग हुई नीचे, this reaffirms the position of bear, मतलब ये और पक्का करती है ये मंदी की सिचुएशन को, अभी तक के हालात जो पड़े गए हैं। After a gap down opening nothing much happened during the day two. कहता है गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद ना कुछ ज्यादा नहीं हुआ, रिजल्टिंग इन इधर डॉजी और अ स्पिनिंग टॉप। डॉजी और स्पिनिंग टॉप नहीं जा-, जानते हैं तो भैया चैनल पे वीडियोस की पोस्टेड है, जरूर देखें। Not the presence of doji और स्पिनिंग टॉप, कहता है यहाँ नोट करने वाली बात है कि जो डॉजी या स्पिनिंग टॉप यहाँ बन गए हैं represents indecision in the market. पता ही हमें इन दोनों कैंडलस्टिक्स के बारे में, ये इनडिसीजन ही होता है, या हम क्या कहते हैं इसे, तूफान से पहले की शांति, तूफान से पहले की शांति। Occurrence of doji या spinning top sets in a bit of restlessness within the bears as they could have otherwise expected. मतलब मंदी वालों ने सोचा होगा और गिरेगा और गिरेगा, अब वो थोड़े से डर गए हैं कि मार्केट संभलने की कोशिश कर रही है, ये कहना चाहता है। थर्ड डे मार्केट ओपन होती है गैप अप, ग्रीन कैंडल बनती है और वो पहले दिन के पहले दिन के हाई के भी ऊपर बंद होती है। वैसे तो इन्होंने ओपन लिखा हो, पर हम इसमें ज़्यादा प्रेफर ये करते हैं। मैं दोबारा आपको बता दूं कि भाई जो पहले दिन का हाई है ना, ये पहले दिन का हाई है इस पैटर्न का, ये देखें, ये इससे ऊपर बंद हो जाए ना तो बड़े अच्छे संकेत आ जाते हैं कि अब तेजी आएगी और आप पैसा बना सकते हैं। कहता है day three is where all the action unfolds on gap up opening itself, the bear would have been bit jittery, मतलब वो थोड़े डर गए होंगे। Encouraged by the gap up opening buying persist throughout the day, और गैप अप ओपनिंग से इनकरेज होके तेजी वाले जड़े हैं खरीदते गए खरीदते गए, so much that it manages to recover all the losses of day one. The expectation is that कि ये बुलिशनेस आगे भी चलती रहेगी। तो ये है जी बेटा आपका MORNING STAR। तो आपने एक बार ये एक चार्ट भी यहाँ बना हुआ, वहाँ भी इसे आप देख सकते हैं। वहाँ भी इन्होंने ऐसे ही दिखाया कि पहले ये रेड कैंडल है जी डे वन, फिर ये छोटे वाला कैंडल, फिर उसके बाद यहाँ मैं बताऊँ पर इतना परफेक्ट हुआ नहीं है क्योंकि इसकी जो ये क्लोजिंग है, ये क्लोजिंग हमें यहाँ आसपास चाहिए, तो इसे हम इतना परफेक्ट नहीं कहेंगे। इवन दो फिर भी बढ़त उसमें आई है, क्योंकि टेक्निकल में आपको पता ही है कि सेवेंटी परसेंट के करीब एक्यूरेसी रहती है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होगा ऐसा कहना मुश्किल है, ठीक है। बट फिर भी जो टेक्स्ट बुक रूल है, अगर आप सेफ ट्रेड की तरह करना चाहते हैं तो इस चार्ट को चाहे रहने दें, जो ये वाली शेप है ये देख के आप करें तो ज़्यादा सक्सेसफुल होने के चांस हैं। आप खुद भी इस बात को समझ सकते हैं, जो लेक्चर सारे ध्यान से सुन रहे हैं। भैया इसमें बंद देखो कहाँ हुआ जाके, पिछले वो मंदी वाली कैंडल के हाई से भी ऊपर निकल गया ये, तो ये एक अच्छी बाइंग के संकेत है यहाँ पे कि अच्छा इंटरेस्ट बन गया खरीदारों का, तो फिर ऐसी कैंडल आगे मिलने का ज़्यादा चांस होगा। तो ये MORNING STAR हम ज़्यादा प्रेफर करेंगे। अब इसके साथ साथ जी हमें इन्होंने दिया हुआ एक EVENING STAR, पहले MORNING STAR आया, अब EVENING STAR आ रहा है। सर रिवर्स होना आपको सारा पता। EVENING STAR is a bearish equivalent of MORNING STAR। कहता है जो EVENING STAR है ये बेरिश इक्विवेलेंट है MORNING STAR का, जैसे वो बुलिश था ना, ये बेरिश है। तो यहाँ कहता क्या होता होगा, पहले अप ट्रेंड रहेगा, फिर उसके बाद जी वो नीचे जाएगा थोड़ा, मिडल वाली एक कैंडल बनेगी, फिर ब्रेक हो जाएगा। The EVENING STAR appears at the top end of the uptrend. Like MORNING STAR, EVENING STAR is a three candle formation and evolves over three trading session. कहता है ये भी तीन कैंडल से बनेगा भाई और तीन सेशंस के अंदर पूरा होगा। लाओ थोड़ा देख लें भाई, देखो ये अप ट्रेंड चल रहा है, बिल्कुल चल रहा है। यहाँ आपने ये देखा कि भाई एक कैंडल बनी वैसी इनडिसाइसिव, मतलब कि जिस तरह वो डॉजी जिस तरह वो कहते हैं। उसके बाद अब आगे ध्यान देना, अगले दिन की जो कैंडल है काफ़ी नीचे क्लोज हो रही है, याद है ना रेड कैंडल है, ओपन यहाँ क्लोज काफ़ी नीचे, मतलब कि यहाँ अगर आप देखें इसके लो के नीचे बंद हो रही है ये।
This is basically an indicator, मतलब कि इसके लो के नहीं, खैर हम पहली कैंडल के साथ कंपेयर करेंगे। बस वही बात है कि थोड़ा उसके आसपास जड़ा है, लो के आसपास ये बंद हो रही है। एक बार दोबारा देखते हैं, ठीक है। जैसे हमारे पे ग्रीन है, देन उसके बाद सेकंड कैंडल आ रही है, यहाँ से पढ़ भी सकते हैं साथ साथ कि अप ट्रेंड है, number one point, yes up trend है। देन उसके बाद उसने क्या कहा, बुलिश कैंडल, बुलिश कैंडल आ गई जी आपका नंबर टू पॉइंट पे। फिर gap up, gap up opening, जैसे वहाँ गैप डाउन होता था, यहाँ बुलिशनेस बनी हुई है। फिर लिखा स्मॉल बुलिश या बेरिश कैंडल, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो फोर्थ वाला है ये फीचर इसमें पूरा मिल रहा है आपको। गैप डाउन, उसके बाद देखिए जी ये यहाँ क्लोज हुआ है तो अगले दिन उससे नीचे खुला, बिल्कुल जी खुला। देन बेरिश कैंडल, हाँ यहाँ बेटा और परफेक्ट हो जाता है जो टेक्स्ट बुक कहती है आपकी कि अगर ये जो पहली कैंडल है उसके भी लो के नीचे बंद हो जाता। पहली कैंडल का मतलब ये है, जैसे उसमें था ना कि उसके हाई से ऊपर बंद हो जाए, तो यहाँ अगर पहली कैंडल के लो के नीचे बंद हो जाए तीसरी कैंडल तो और परफेक्ट हो जाता, but still it has been recognised as an evening star. तो इस तरीके से है भाई। ऐसे बेटा और भी जो पैटर्न छोटे-छोटे कुछ रहते हैं उनको हम कवर करेंगे ही करेंगे। अभी इस वीडियो में इतना ही है, इसको आप अपना चार्ट्स वगैरह पे देखें। चैनल पे बच्चों ने कई बार पूछा कि भाई ये चार्ट्स वगैरह हमने कैसे देखने हैं, उसके लिए आप एक बार दोबारा सुन लें। सर एक तो ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम के नाम से वेबसाइट है, वहाँ आप जाके देख सकते हैं। Second is investing dot com, वहाँ भी आप देख सकते हैं। Third is if you have account, मतलब ज़ीरोधा, अपस्टॉक, ये वो, तो उसमें यार आपको बढ़िया आपको सारे चार्ट मिलते हैं, कोई भी स्टॉक सेलेक्ट करके आप अपना देखते चलो, ठीक है जी। वॉल्यूम ऐड करना है उसमें, वॉल्यूम साथ में दिखाना है कि नहीं, वो चीज़ भी है, ठीक है। तो ये थोड़ा प्रैक्टिस करें तो और आप इसमें निखर के आएंगे। ओके जी, बाय बाय।